अस्सलाम students, welcome to my channel. Pakistan air force में बहैसियत रिलीजियस टीचर शमूलियत इख्तियार करें। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करना आज की वीडियो में हम सीखेंगे और जो प्रिपरेशन के लिंक्स हैं वो आपको इस वीडियो के लास्ट में शेयर कर दूंगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं जी। यहाँ कहीं भी आप क्लिक कर दें या आप इसे क्लोज़ कर दें और यहाँ पर अगर आप पीसी पर होंगे या अगर आप मोबाइल पर होंगे तो आपने अप्लाई ऑनलाइन वाली ऑप्शन पर या यहाँ पर जो ऑप्शन है इस पर आपने क्लिक करना है और यहाँ पर आपने थोड़ा सा ऊपर जाना है। सबसे ऊपर डिटेल है कि जिनकी उम्र 18 साल से कम है वो अपना बे फॉर्म भी साथ लेके और अपना स्मार्ट कार्ड साथ लेके आए, यानी जो 18 साल के बाद चिप वाला स्मार्ट कार्ड बनता है ना वही आपका चलेगा, वही पहले भी चलेगा और बाद में भी। जिनकी उम्र 18 साल से कम है वो भी स्मार्ट कार्ड बनवाएं और जिनकी 18 साल से ज़्यादा है वो भी स्मार्ट कार्ड बनवाएं, यानी इंग्लिश कार्ड, आपने उर्दू वाला कार्ड नहीं लेके जाना। यहाँ पर आप खुद का C N I C enter करेंगे। आप कंटिन्यू टू नेक्स्ट स्टेप पर आप क्लिक कीजिएगा, फिर से कंटिन्यू पर आपने क्लिक करना है और थोड़ा सा ऊपर जाके फिर से आपने कंटिन्यू पर क्लिक करना है। यहाँ पर चूँकि एक ही कोर्स अभी अवेलेबल है यानी रिलीजियस टीचर का, तो आपने इस एरो पर क्लिक करना है, इसकी डिटेल को अच्छे से देखना है कि क्या क्राइटेरिया है और नीचे आपको ऑप्शन मिलेगी कि ब्लू कलर में अप्लाई कि आपने इस पर क्लिक करना है। आपके पास कुछ इस तरह से रजिस्ट्रेशन फॉर्म आएगा जिसमें सबसे पहले आप सिलेक्शन सेंटर का इंतखाब करेंगे, जो भी आपका नियरेस्ट सिलेक्शन सेंटर होगा। उसके बाद में आपकी कैटेगरी आएगी जो कि एयरमैन कैटेगरी है। उसके बाद में ब्रांच पहले से सिलेक्ट होगी रिलीजियस टीचर। उसके बाद में यहाँ पर आपका फुल नेम आएगा, next father name, father NIC, इस तरह mother name, mother NIC आएगा। आपकी डेट ऑफ बर्थ, इस जगह कैलेंडर पर क्लिक करके आप जो है सबसे पहले ईयर का इंतखाब करेंगे, जो भी आपका ईयर है। इसी तरह से इसे थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे जो भी आपका ईयर है उसका इंतखाब कीजिए। उसके बाद में आप मंथ का इंतखाब कीजिए और सबसे लास्ट में आप डेट का इंतखाब कीजिए। इसी तरह से आप खुद की हाइट इन सेंटीमीटर्स लिखेंगे जो कि आप गूगल से फुट टू इन सेंटीमीटर्स कन्वर्ट कर सकते हैं। उसके बाद में आपने ख़ुद का रिलीजन लिखना है, आपका मज़हब कौन सा है, आपने ख़ुद का स्टेटस लिखना है, आप मैरिड हैं अनमेरिड हैं। उसके बाद में आपका डोमिसाइल कहाँ के आप वो लिखोगे। आपके फादर का ऑक्यूपेशन या फादर का पेशा क्या है, आर्मी में थे रिटायर हो गए या पाकिस्तान एयरफोर्स में थे रिटायर हो गए या अभी हाजिर सर्विस हैं या नेवी में हाजिर सर्विस हैं रिटायर या कुछ और करते हैं। अगर कुछ भी करते हैं तो आपने अदर पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में यहाँ पर आप खुद का एक कोई भी एक पासवर्ड लिख सकते हैं, जैसे बड़ा है छोटा एक दो तीन चार एक दो तीन चार, ऐसा कुछ पासवर्ड आप एंटर कर सकते हैं जो कि रिज़ल्ट के टाइम आप खुद का रिज़ल्ट चेक कर सकेंगे इसी वेबसाइट से।
यहाँ पर आप खुद का प्रोविंस लिखेंगे, आपका सूबा कौन सा है, सिलेक्ट डिस्ट्रिक्ट करेंगे, आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा लगता है, आपका तहसील आपकी कौन सी लगती है। यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर आएगा जो कि 92 से स्टार्ट होगा, आप 92 लिखोगे, उसके बाद में 3 आएगा, ना कि उसके बाद में आप 0 लिखोगे। और आप अपना कंप्लीट मोबाइल नंबर लिख दीजिएगा। उसके बाद में आपका परमानेंट एड्रेस और प्रेजेंट एड्रेस आता है। प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस उन कैंडिडेट्स का डिफरेंट होता है जो कि रेंट पर रहते हैं, जिनका प्रेजेंट और होगा, परमानेंट और होगा। अगर आपका एक ही है तो आप एक ही लिखिएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर ऐसा मोबाइल नंबर आएगा जो कि 24 घंटे ऑन रहते हैं, यानी आपके घर का कोई पर्सनल मोबाइल नंबर जो कि 92 से आप स्टार्ट करोगे, उसके बाद में 3 आएगा, उसके बाद में आपको मोबाइल नंबर आएगा जो कि एग्जाम्पल भी उन्होंने दी हुई है। नेक्स्ट आपका ईमेल एड्रेस आएगा। ईमेल एड्रेस आपने वो वाला लिखना है जो आपके मोबाइल की जीमेल को आईडी लगी हुई है, जो हॉटमेल की आईडी है, याहू मेल की आईडी है, जिससे आप कंप्लीटली तौर पर वाकिफ़ हों, ऐसा ईमेल लिखेगा। और यहाँ पर आपकी क्वालिफिकेशन आएगी, जहाँ पर सबसे पहले आप अपनी लास्ट डिग्री लिखोगे, मेजर सब्जेक्ट्स लिखोगे, आपके सब्जेक्ट्स कौन-कौन से हैं, कौन से, यानी आपने एफए किया, आर्ट्स में किया, एफएससी, जो भी है आप यहाँ पर अपने मेजर सब्जेक्ट्स लिखोगे। उसके बाद में आपका पासिंग ईयर आएगा, आपके मार्क्स ऑब्टेन आएंगे, टोटल मार्क्स कितने थे, कितने हासिल किए ऑब्टेन में लिखते हैं, और आपकी स्कूल, यूनिवर्सिटी या कॉलेज कौन सा था जहाँ से आपने तालीम हासिल की। और जब आप कंप्लीट फॉर्म को फिल कर लेंगे, आपने I am a not a robot से पहले ये जो खाना है आपने इस पर बॉक्स पर क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट कीजिए, गुड हो जाएगी, यहाँ तो टिक लग जाएगी या यहाँ पर कुछ कैप्चास आएंगे, आपको कुछ भी पूछा जा सकता है। आप उन 3 से 4 तस्वीरों पर क्लिक कीजिएगा, उन कैप्चास को एंटर कीजिएगा और जैसे यहाँ पर टिक लगेगी आपने सबमिट पर क्लिक करना है तो आपका अप्लाई हो जाएगा। अगर कुछ भी मिस होता है, कुछ भी गलत होता है तो वो रेड कलर का हो जाएगा, आप उसे दोबारा से ठीक कर सकते हैं। और यहाँ पर आप बैक को चलें और उसी हम ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे। यहाँ पर आपको कुछ और भी दिखाना चाहता हूँ। तो हम फिर से उसी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं जहां पर हम एडवर्टाइजमेंट को सबसे पहले क्लोज करते हैं और नंबर सेकंड पर ऑप्शन है प्रिंट स्लिप, आपने इस पर क्लिक करना है और करना है थोड़ा सा वेट। यहां पर आप खुद का C N I C enter करोगे और प्रिंट पर क्लिक करोगे। जैसे ही आप खुद का C N I C enter करके प्रिंट पर क्लिक करेंगे तो आपकी स्लिप आपके पास आएगी। आप उसमें डेट एंड टाइम देखिएगा, अगर आ चुका है तो आप उसे प्रिंट कर लें, as a P D F file download कर लें, बाद में किसी प्रिंटर से प्रिंट करवा लें या आप डायरेक्ट भी प्रिंट कर सकते हैं। इसी तरह और जो नंबर 3 पर ऑप्शन है, सबसे पहले एडवर्टाइजमेंट को क्लोज करें और नंबर 3 पर ऑप्शन है चेक रिजल्ट, आप इस पर क्लिक कीजिए। जब आपके कुछ प्रोसेस कंप्लीट हो जाएंगे, यानी ऐसे प्रोसेस जिनमें आपका मेडिकल शामिल होता है, फिजिकल शामिल होता है, आपका टेस्ट शामिल होता है, तो अभी आपको ये है कि भाई मेरा इंटरव्यू भी हो चुका है, अभी मेरा रिज़ल्ट का क्या बना। बहुत से कैंडिडेट्स से पता आपको चल चुके हैं, उन्हें कॉल्स आ चुकी हैं और आप भी खुद का जानना चाहते हो कि आप पास हुए हो, फेल हुए हो, आपका रिज़ल्ट कहाँ तक पहुँचा। तो यहाँ रिज़ल्ट वाली ऑप्शन में आप खुद का C N I C enter करोगे, चेक स्टेटस पर क्लिक करोगे तो आप खुद का स्टेटस जान सकते हैं। तो कैंडिडेट्स, ये थी वो ऑल डिटेल्स जो मैं आप कैंडिडेट्स के साथ शेयर करना चाहता था। मज़ीद अपडेट्स के लिए इस चैनल को लाज़मी तौर पर SCRIBE कर लीजिएगा। अगर आप 100% खुद का टेस्ट पास करना चाहते हैं और पाकिस्तान एयरफोर्स का हिस्सा बनना चाहते हैं तो जो लिंक्स मैंने इस वीडियो के लास्ट में शेयर किए हुए हैं उनसे लाज़मी तौर पर प्रिपरेशन कर लीजिएगा। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।